Hello students, myself Vijaya Shrivastava, welcome to Vijayastudiebayclassesbasesandtheirtypes. तो आज हम लोग BASES AND THEIR TYPES के बारे में पढ़ेंगे। एसिड BASES SALTS के ला, जो सीरीज में लास्ट वीडियो में हम लोगों ने ACIDS AND THEIR TYPES पढ़ लिए हैं। आज हम लोग BASES AND THEIR TYPES के बारे में पढ़ेंगे। तो बेसिस पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि व्हाट आर बेसिस, बेसिस क्या होते हैं? Bases are bitter in taste, have soapy touch, turn lead litmus blue and give hydroxide ions in aqueous solution. So bases ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं, ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि स्वाद में कड़वे होते हैं। टेस्ट इन बिटर में स्वाद में कड़वे होते हैं और जब हम उनको टच करते हैं, छूते हैं तो वो सोप की तरह चिकने होते हैं और झाग देते हैं साबुन की तरह। और जो लेड लिटमस पेपर होता है वो बेसिस ब्लू कर देते हैं, ठीक है। रेड लिटमस पेपर को अगर हम किसी बेसिक सॉल्यूशन में डालते हैं तो वो ब्लू हो जाता है और किसी एक्वस सॉल्यूशन में वो हाइड्रोक्साइड आयंस हमको देते हैं। तो ये होते हैं bases. For example sodium hydroxide, caustic soda NaOH, calcium hydroxide CaOH का whole twice, potassium hydroxide, caustic potash KOH। तो ये क्या है हमारे, ये है बेसिस, ठीक है। प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस, बेसिस की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? हैव अ बिटर टेस्ट, कड़वा स्वाद होता है बेसिस का। सोपी टू टच, जब हम बेसिस को छूते हैं, ठीक है, तो वो साबुन की तरह चिकना होता है और जब उसको किसी वाटर में या किसी भी एक्वा सॉल्यूशन में मिक्स करते हैं तो वो झाग देते हैं। Turns red litmus into blue, तो बेसिस क्या करते हैं, रेड लिटमस पेपर को ब्लू में चेंज कर देते हैं। Conducts electricity in solution, bases जो होते हैं वो किसी भी सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए जिम्मेदार होते हैं, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Release hydroxide ions in aqueous solution, तो बेसिस जो होते हैं वो एक्वस सॉल्यूशन में हाइड्रोक्साइड आयंस देते हैं, जबकि हम लोगों ने ACIDS में क्या पढ़ा था कि ACIDS हाइड्रोजन आयंस देते हैं और हाइड्रोनियम आयंस देते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी बेसिस की प्रॉपर्टीज। अगर एग्जाम में आपको आएगा कि बेसिस का what are bases and their properties, तो आप लोग लिख लोगे और ये एग्जाम्पल्स लेना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। सो, देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा।
नेक्स्ट है हमारा टाइप्स ऑफ बेसिस। बेसिस कितने टाइप्स के होते हैं? Bases can be divided into two types, that is water soluble and water insoluble. ठीक है, तो बेसिस जो होते हैं वो जनरली टू टाइप्स के होते हैं। वाटर सॉल्युबल जो वाटर में घुल जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं, एंड वाटर इनसॉल्युबल जो वाटर में मिक्स नहीं होते, डिसॉल्व नहीं होते, घुलते नहीं हैं। तो बेसिस कितने टाइप्स के हैं? बेसिस टू टाइप्स के हैं, that is water soluble and water insoluble. The hydroxide of alkali and alkaline earth metals are soluble in water. ठीक है, जो alkali and alkaline earth metals होते हैं उनके जो हाइड्रोक्साइड सॉल्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं। तो ये कैसे बेसिस हो गए? ये हो गए हमारे water soluble bases. These are known as alkali. ठीक है, तो इनको क्या बोलते हैं? अल्कली बोलते हैं। For example sodium hydroxide, magnesium hydroxide, calcium hydroxide etcetera. ठीक है, तो यहाँ पे अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हमारे पास क्या है? सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम और ये उनके हाइड्रोक्साइड सॉल्ट्स हैं जो कि क्या होते हैं कि वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। वाटर सॉल्युबल बेसिस हैं। कौन कौन से? Sodium hydroxide, magnesium hydroxide, calcium hydroxide etcetera. Alkali is considered a strong base. इस तरीके से जैसे कि एसिड में, ACIDS में हम लोगों ने पढ़ा था कि स्ट्रॉन्ग ACIDS कौन से होते थे, जो आ, किसी भी सॉल्यूशन में, एक्वा सॉल्यूशन में पूरी तरह मिक्स हो जाते थे और हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा दे, कर, ज़्यादा देते थे, तो वो कौन से होते थे? स्ट्रॉन्ग ACIDS. उसी तरीके से यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा होगा? जो वाटर में ज़्यादा सॉल्युबल होगा, ठीक है, और ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयंस देगा, तो उसको क्या बोलते हैं? स्ट्रॉन्ग बेस बोलते हैं। And vice versa for weak base. ठीक है, नाउ अब हम देखेंगे कि बेसिस के केमिकल प्रॉपर्टीज क्या-क्या होती हैं। तो first chemical property of base क्या है? Reaction of base with metals. ठीक है, जैसे कि ACIDS में क्या था, reaction of acids with metals, वैसे यहाँ पे reaction of base with metals. When alkali base reacts with metal, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अल्कली के ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है, बेस, तो इट मीन्स कि जो अल्कली होते हैं और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स होते हैं उनको हम बेस भी बोलते हैं। ठीक है, तो जब कोई एल्कली या बेस मेटल से रिएक्ट करता है, it produces salt and hydrogen gas. ठीक है, तो ये क्या देता है? सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस देता है। Alkali plus metal gives salt and hydrogen. For example, sodium hydroxide gives hydrogen gas and sodium zincate when reacts with zinc metal. यहाँ पे हमारा एल्कली क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड है। जब ये जिंक मेटल से रिएक्ट करेगा तो हमको देगा सोडियम जिंकेट प्लस हाइड्रोजन। तो क्या दिया हमको? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन। तो ये प्रॉपर्टी थी बेस की, reaction with metals. Next property है बेस की, reaction of base with oxides of non metals. ठीक है, तो बेस जो है वो मेटल्स के साथ तो रिएक्ट करते ही है, as well as non metals के साथ भी रिएक्ट करते हैं, नॉन मेटल ऑक्साइड्स के साथ रिएक्ट करते हैं। Non metal oxides are acidic in nature. ठीक है, तो जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक होते हैं इन नेचर। ठीक है, for example carbon dioxide is a non metal oxide. Carbon dioxide हमारा कैसा है? नॉन मेटल ऑक्साइड है। When carbon dioxide is dissolved in water, it produces carbonic acid. जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो क्या बनता है? कार्बोनिक एसिड बनता है। तो इसी से हम समझ सकते हैं कि हमारा जो नॉन मेटल ऑक्साइड है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है, वो कैसा है? वो एसिडिक नेचर का है। Therefore, when a base reacts with non-metal oxide, both neutralize each other, resulting respective salt and water. ठीक है, जब बेस और एसिड आपस में रिएक्ट करते हैं तो वो ये न्यूट्रल सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज कर देते हैं और सॉल्ट बनाते हैं। ठीक है, हम लोग आगे चल के सॉल्ट को डिटेल में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन टॉपिक है, ACIDS, BASES एंड सॉल्ट्स। तो एसिड BASES सॉल्ट्स तो सॉरी एसिड BASES को तो हम लोग डिटेल में पढ़ ही रहे हैं, हम सॉल्ट को भी डिटेल में पढ़ेंगे कि सॉल्ट्स क्या होते हैं, कैसे बनते हैं। तो यहाँ पे पॉइंट आ गया है कि when a base reacts with non metal oxide, non metal oxide acidic होते हैं नेचर में, तो जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं बेस एंड एसिड, तो ये सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज कर देते हैं और as a result of this हमें क्या मिलता है? सॉल्ट एंड वाटर। क्या मिलता है? सॉल्ट एंड वाटर। यहाँ पे आप देख सकते हैं base plus non metal oxide gives salt plus water. Non metal oxides are acidic in nature. ठीक है, याद रखिएगा।
नॉन मेटल ऑक्साइड्स जो होते हैं वो एसिडिक इन नेचर होते हैं। Examples, sodium hydroxide gives sodium carbonate and water when it reacts with carbon dioxide. ठीक है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारा कैसा है, अल्कली है, बेस है, और इसने किससे रिएक्ट किया है, कार्बन डाइऑक्साइड से, जो कि नॉन मेटल ऑक्साइड है। तो इससे हमको क्या मिला, सोडियम कार्बोनेट एक सॉल्ट है प्लस वाटर। ठीक है, तो इस तरीके से reaction of base with non metal oxides हमें समझ में आ गया। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है बेस की। नेक्स्ट जो केमिकल प्रॉपर्टी है बेस की वो है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, An acid, an acid neutralizes a base when they react with each other and respective salt and form, uh, water are formed. तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया इस लास्ट, uh, हेड, uh, टॉपिक में कि एसिड और बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। ठीक है, और with the respect of that वो हमें क्या मिलता है, सॉल्ट एंड वाटर फॉर्म होता है। Acid plus base give salt plus water. I think ये बहुत ही छोटी बात है बट इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा आप कि एसिड एंड बेस जब भी आपस में रिएक्ट करेंगे तो ये न्यूट्रलाइज कर देंगे, ना तो एसिड की प्रॉपर्टी वो शो करेगा, ना तो बेस की, बेसिक की प्रॉपर्टी वो शो करेगा। वो कैसे, क्या बन जाएगा, वो सॉल्ट बन जाएगा प्लस वाटर बन जाएगा। ठीक है, Since the reaction between acid and base both neutralizes each other, ठीक है, तो एसिड बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो ये दोनों के ही प्रॉपर्टीज को, एक दूसरे की प्रॉपर्टीज को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। Hence it is also known as neutralization reaction. ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं हम, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पे कभी-कभी शॉर्ट नोट आ जाता है, आप याद रखना, अच्छे से समझना इसको और विद एग्जाम्पल अपना आंसर देना। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है sodium chloride and water are formed when hydrochloric acid reacts with sodium hydroxide. यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारा एसिडिक इन नेचर है और सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारा एल्कली है और बेसिक इन नेचर है। तो एसिड प्लस बेस मिलके हमें क्या देते हैं, एक सॉल्ट देते हैं, सोडियम क्लोराइड एंड वाटर देते हैं। ठीक है, तो the reaction between acid and base both neutralize each other, hence it is also known as neutralization reaction. तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होती है, ऐसी रिएक्शन जिसमें एसिड एंड बेस एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं, इसको बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। नेक्स्ट हमारी केमिकल प्रॉपर्टी है Next chemical property of base है reaction of base reaction of acid with metal oxides. Metal oxides are basic in nature, ठीक है। तो मेटल ऑक्साइड्स हमारे कैसे होते हैं? बेसिक इन नेचर होते हैं, बेस होते हैं। Thus, when an acid reacts with a metal oxide, both neutralize each other, ठीक है। आप न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में ये भी एग्जांपल दे सकते हैं, ठीक है। In this reaction the respective salt and water are formed. Acid जब मेटल ऑक्साइड से, जो कि बेसिक इन नेचर है, रिएक्ट करता है तो हमको मिलता है सॉल्ट प्लस वाटर, ठीक है। बहुत ही छोटी चीज़ है, बस इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बता रही हूँ। एसिड और बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट एंड वाटर का फॉर्मेशन होता है। इसका एग्जाम्पल है calcium is a metal, okay, thus calcium oxide is a metallic oxide which is basic in nature. Calcium oxide हमारा कैसा है? एक मेटेलिक ऑक्साइड है जो कि बेसिक इन नेचर है। When an acid such as hydrochloric acid reacts with calcium oxide, that is metallic oxide, neutralization reaction takes place and calcium chloride along with water is formed. तो जब हम किसी एसिड को, अगेन वही बात आ गई कि जब हम एसिड को किसी basic basic substance that is metallic oxide that is calcium oxide से रिएक्ट कराते हैं तो हमको मिलता है एक सॉल्ट जो कि है कैल्शियम क्लोराइड एंड वाटर, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट टॉपिक है कॉमन इन ऑल बेसिस, ठीक है। तो हर जो सारे बेसिस होते हैं, जो टाइप्स ऑफ बेसिस होते हैं, वाटर सॉल्युबल, वाटर इनसॉल्युबल, इनमें कॉमन क्या होता है? लाइक ACIDS, इनमें भी बहुत सारी कॉमन थिंग होती हैं, देखते हैं। A base dissociates hydroxide ion in water which is responsible for the basic behavior of a compound. तो सबसे जो इम्पोर्टेंट रोल होता है बेसिस का वो यही होता है कि जो बेस होते हैं वो वाटर में हाइड्रोक्साइड आयंस प्रोड्यूस करते हैं, जबकि जो ACIDS होते हैं वो वाटर में हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस करते हैं, जो कि किसी भी कंपाउंड को का बेसिक बिहेवियर शो करता है। Example, When sodium hydroxide is dissolved in water, it dissociates hydroxide ion and sodium ion. ठीक है, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि हमारा बेसिक इन नेचर है, इसको जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो हमको क्या मिलता है? सोडियम आयन मिलता है प्लस हाइड्रोक्साइड आयन मिलता है, ठीक है। Now next, similarly, when potassium hydroxide is dissolved in water, it dissociates hydroxide ion and potassium ion. जैसे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो कि बेसिक इन नेचर है, जब हम इसको वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? Potassium ion and hydroxide ion. Thus, the base shows its basic character because of dissociation of hydroxide ion, ठीक है। तो जो बेसेस होते हैं उनका जो बेसिक कैरेक्टर होता है वो यही होता है कि वो वाटर में हाइड्रोक्साइड आयन प्रोड्यूस करते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन का डिसोसिएशन होता है, ठीक है। जबकि एसिडिक में हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोनियम आयन का डिसोसिएशन होता है। तो ये जो थिंग है डिसोसिएशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन, ये सारे बेसिस में कॉमन है। तो ये थी common in all bases. Now jump on the next. अब हम बात करेंगे dilution of acid and base की, ठीक है। The concentration of hydrogen ion in an acid and hydroxide ion in a base per unit volume shows the concentration of acid or base, ठीक है। तो किसी भी, किसी भी सॉल्यूशन में हम एसिड और बेस की जो कंसंट्रेशन है, जो मात्रा है, वो कैसे देखेंगे, ठीक है। तो हम देखेंगे कि उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन में कितना, तो आ, किसी भी सॉल्यूशन में हम आ, उस पर कंसंट्रेशन ऑफ एसिड और बेस का जो आ, मात्रा होती है वो कैसे पता करेंगे। तो उस सॉल्यूशन में अगर कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन ज़्यादा होगा तो हम समझ जाएँगे कि वो सॉल्यूशन कैसा है, हमारा एसिडिक है। और अगर उस सॉल्यूशन में हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी तो हम समझ जाएँगे कि वो सॉल्यूशन हमारा बेसिक है, ठीक है। तो next, by mixing of acid to water the concentration of hydrogen ion per unit volume decreases, ठीक है। तो जब हम किसी एसिड में वाटर को मिक्स करते हैं तो जो कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन होता है वहाँ पे कम हो जाता है। कम इसलिए हो जाता है कि हमारा जो ACIDS होता है उस on the mixing of water उसकी प्रॉपर्टी जो होती है, एसिडिक बिहेवियर होता है जो, वो कम हो जाता है। Similarly by addition of base to water the concentration of hydroxide ion per unit volume decreases. वैसे ही जब हम बेसिक्स में, बेसिक सॉल्यूशन में जब वाटर का एडिशन करते हैं, वाटर मिक्स करते हैं, तो वहाँ पे जो कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन होता है वो डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि जो बेसिक कैरेक्टर है वो उसका वो हाँ, कम हो जाएगा और एसिडिक में जब वाटर मिक्स करेंगे तो उसका एसिडिक कैरेक्टर कम हो जाएगा। The process of addition of acid और base to water is called dilution and the acid और बेस इज कॉल्ड डाइल्यूटेड, ठीक है। तो इस प्रोसेस को एसिड में वाटर को मिक्स करना एंड बेस में वाटर को मिक्स करना, और ठीक है, तो इसको बोलते हैं डाइल्यूशन बोलते हैं, dilution of acid and dilution of base. और जो एसिड बेस जो हमारा होगा आफ्टर मिक्सिंग वाटर, उसको बोलेंगे हम डाइल्यूटेड एसिड और डाइल्यूटेड बेस। तो इस तरीके से dilution of acid and dilution of base I think आप लोगों को समझ में आ गया है। Next, the dilution of acid और बेस इज एक्सोथर्मिक, ठीक है। तो किसी भी चीज़ में, किसी भी सॉल्यूशन में, किसी भी केमिकल रिएजेंट में, ठीक है, अगर हम वाटर मिक्स करते हैं तो क्या होता है कि वो ठंडा होता है, ठीक है, डाइल्यूट होता है, हल्का हो जाता है। तो उस क्या होता है उस टाइम पे हीट क्या होती है, इवॉल्व होती है, ठीक है। तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक, ठीक है, जो जिसमें हीट निकलती है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं हम, एक्सोथर्मिक। Thus acid or base is always added to water and water is never added to acid or base, ठीक है। तो हमेशा एसिड और बेस को वाटर में मिक्स किया जाता है, कभी वाटर को एसिड और बेस में नहीं मिक्स किया जाता है, ठीक है। ये चीज याद रखना है कि हमेशा एसिड और बेस को, ये वन ड्रॉप होगा, टू ड्रॉप होगा, इसको हम वाटर में मिक्स करते हैं, ठीक है, for the dilution process, but water को कभी एसिड और बेस में मिक्स नहीं करते हैं, ठीक है। If water is added to a concentrated acid और बेस, देखते हैं कि क्या होगा अगर हम वाटर को कंसंट्रेटेड एसिड और बेस में मिलाएँगे, a lot of heat is generated, ठीक है। तो जैसा कि डाइल्यूशन प्रोसेस एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है, बहुत सारी हीट इवॉल्व होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि बहुत सारी हीट निकलेगी, ठीक है। जब हम वाटर को कंसंट्रेटेड एसिड और बेस में अगर मिलाएँगे तो बहुत सारी हीट निकलेगी, which may cause splashing out of acid or base and may cause severe damage as concentrated acid and base are highly corrosive. तो जैसा कि हमें पता है कि जो कंसंट्रेटेड एसिड और बेस होते हैं वो हाईली कोरोसिव होते हैं, बहुत ही ज़्यादा ज्वलनशील होते हैं, जहाँ पे गिरते हैं वहाँ पे वो उतनी दूर का एरिया जल जाता है। तो इससे क्या होगा कि अगर हम कंसंट्रेटेड एसिड या बेस में वाटर मिलाएँगे तो वहाँ पे एक्सीडेंट हो सकता है, ठीक है, वो एकदम से स्प्लैशिंग आउट होंगे एसिड और बेस और हमें हार्म पहुँचा सकते हैं। इसीलिए हमेशा वन ड्रॉप या टू ड्रॉप एसिड बेस को वाटर में डाल के डाइल्यूट करते हैं, ना कि कंसंट्रेटेड एसिड और बेस में वाटर को ऐड करते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा dilution of acid and base, जो कि बहुत ही ज़रूरी है समझना। अगर हम ये नहीं समझेंगे और लेबोरेटरी में अगर हम प्रैक्टिकल करेंगे विद कंसंट्रेटेड एसिड और बेस तो हमें पता नहीं रहेगा और हमें हार्म पहुँच सकती है।
इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है, dilution of acid and base. तो ये था हमारा bases and their types. I hope आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा और एग्जाम में आएगा तो आप कर लोगे। So keep watching Vijaya Study Way classes. Also do like, share, comment and subscribe my channel. Thanks for watching.